फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ सफ़ेद बालों पे। अगर आप उसे प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो आपके बालों में बहुत ही अच्छा कलर देखने को मिलेगा। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको बनाने के लिए आपको यहाँ पे लेना है एक चम्मच नील पाउडर यानी कि इंडिगो पाउडर। सो गाइज़, आपको यहाँ पे बता दूँ कि 100% प्योर होता है इंडिगो पाउडर, नेचुरल होता है, हर्बल होता है, कोई इसमें प्रिजर्वेटिव मिक्स नहीं होता है और ना ही कोई केमिकल मिक्स किया जाता है। Ingredients आपके सामने दिख रहे हैं। इसे इंडिगो लीफ से बनाया जाता है, यानी कि ये जो आप पौधे देख रहे हैं ये इंडिगो का ही पौधा है और इसकी जो पत्तियां हैं उसी से ये पाउडर रेडी किया जाता है। तो बहुत सारे लोगों का ऐसा क्वेश्चन आता है और हमेशा ही आता रहता है ये कहते हुए कि ये पाउडर केमिकल वाला तो नहीं है, इससे हमारे बाल ख़राब तो नहीं हो जाएंगे, हमारे बाल कहीं ऐसा तो नहीं कि सफ़ेद हो जाएंगे। तो बिल्कुल नहीं, इंडिगो पाउडर जैसा आप मेहंदी पाउडर होता है, हिना होती है, बिल्कुल उसी तरीके से इंडिगो पाउडर भी होता है। मेहंदी पाउडर में हम अनदर चीज़ों को मिक्स करके सफ़ेद बालों को काला करते हैं, लेकिन इंडिगो पाउडर का अपना जो कलर होता है वो ही काला होता है। सो आप इंडिगो को डायरेक्ट भी अपने बालों में अप्लाई कर सकते हैं। सो आप किस तरीके से इसे एक बार में अपने बालों में अप्लाई करके काला कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। तो हमने ले लिया यहाँ पे एक चम्मच इंडिगो पाउडर। इसके बाद आपको इसमें ऐड करना है शैम्पू। दो चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे शैम्पू को ऐड किया है। कोई भी शैम्पू आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं, जो शैम्पू आप यूज़ कर रहे हो अपने हेयर के लिए। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सो दोस्तों, मैंने यहाँ पे अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। आप इसको रेस्ट के लिए छोड़ देंगे पाँच मिनट एंड पाँच मिनट बाद ही आपको इसे अप्लाई करना है। गाइस, पाँच मिनट हो जाने के बाद आपको इसे अपने बालों में अप्लाई कर लेना है। इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी ही रखनी है, बहुत ज़्यादा थिक नहीं रखनी है। थिक रहने पे ये अच्छे से बालों में नहीं लग पाती है, इसलिए आपको थोड़ा सा इसे पतला ही रखना है। अगर बहुत ज़्यादा थिक लगता है तो आप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। इसे लगाना कैसे है प्रॉपर तरीके से, अगर सही से जानकारी हो और सही तरीके से लगाएंगे तो इंडिगो बहुत अच्छा कलर देता है बालों में। लेकिन इंडिगो को लगाने का भी एक तरीका होता है। तो इंडिगो को कैसे आप यूज़ करें कि आपके बालों में गहरा काला रंग आए।
सो, इसको आपको अप्लाई करना है, पाँच मिनट अपने बालों में अच्छे से मसाज करना है, दस मिनट के लिए छोड़ना है इस पैक के साथ एंड इसके बाद वॉश कर लेना है। इससे ज़्यादा आपको अपने बालों में इंडिगो को नहीं रखना है, ना ही आधे घंटे, ना एक घंटे, ना दो घंटे, सिर्फ दस मिनट आपको बालों में रखना है, उसके बाद वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद उसी दिन इवनिंग में आपको ऑयलिंग करनी है अपने बालों की, और ऑयल किए हुए बालों को आपको नेक्स्ट डे शैंपू नहीं करना है। आपको पूरे दो दिन वेट करना है और थर्ड यानी कि तीसरे दिन आपको अपने हेयर को वॉश करना है, क्योंकि इंडिगो तुरंत इमिडिएटली कलर नहीं प्रोवाइड करती। इंडिगो को पूरा तीन दिन लगता है अपने आ, कलर को अच्छे से छोड़ने में और बहुत ही बढ़िया गाढ़ा रंग छोड़ती है इंडिगो। इसलिए अगर आप इसे तुरंत ही वॉश कर लेंगे तो इसका कलर जो है वो उतना अच्छे से नहीं चढ़ेगा। तो प्रॉपर तीन दिन दीजिए और अपने बालों में जो कलर आप देखेंगे आप सोचेंगे कि पहले क्यों नहीं पता था। सो, इसलिए इसको प्रॉपर तरीके से अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपके बालों में इंडिगो का बहुत ही गहरा और बहुत ही अच्छा कलर आएगा। ये आजमाया हुआ नुस्खा है, मैं हमेशा यूज़ करती हूँ, लेकिन इससे थोड़ा सा टाइम देना पड़ता है। जैसे कि आपको इसे इस्तेमाल करके ऑयलिंग करके तुरंत ही वॉश नहीं करना होता है हेयर को। अगर आप तुरंत वॉश कर देंगे तो इसका कलर जो है वो निकल जाता है, इतना ज़्यादा कलर नहीं चढ़ता है। तो कलर चढ़ने के लिए इसे प्रॉपर तीन दिन का टाइम दीजिए। उसके बाद अपने बाल देखिए, इतने बढ़िया आपके बाल वाइट से ब्लैक हो जाएंगे कि आप सोचेंगे कि पहले क्यों नहीं पता था, और सबको बताएंगे। सो इसी तरीके से आपको इसे अप्लाई करना है। हफ्ते में दो बार सिर्फ इसे अप्लाई करना है और किस तरीके से अप्लाई करना है कैसे, वो मैंने आपको डिटेल्स दे दी है, तो उस चीज़ को ध्यान में रख के बिल्कुल वैसे ही कीजिएगा जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया है। चलिए फिर से मिलते हैं एक और अनदर वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। चलिए फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।